तो राम राम सारे भाईयों को कैसे हो सारे उम्मीद करता हूं सब अच्छे होंगे जैसे हमारे नवल सर आपको अच्छे दिख रहे हैं हमारे सबसे अजीज मित्तर तो अभी हम जो फिलाल आप देख रहे हो वह हम आई श्यार न्यू डेली आये हुए तो सड्ने सुबह आच बजी हमारे लिए गेश्टाउस वगेरा खुलवा दिया यहां पर हमने स्टेक है नहां दोके बिल्कुल रेडी हैं हम तो अभी चल रहे हैं अपन आई श्यार में ही आगे जाएंगे देखते हैं किन-किन लोगों से मुलाकात होती है क्या यहां का सीन न्यू डेली का तो जो भी अग्रिकल्चर स्टुडेंट्स है सारे अपने साथ बने रहे और देखते रहे व्लोग में में मिरको लगता है बहुत कुछ अच्छा आपको जानने को मिलेगा देखने को मिलेगा और मजा आने वाला आपको तो चलते हैं एक बार भार का व्यू दिखा देते हो तो ठीक है मिलते हैं तो अभी टाइम हो रहा है ग्यारा और हम हम जा रहे हैं खाना खाना खाने यहीं पर मेस पर और यहां का महूल आपको मैं दिखाता हूं आप देखते चलना यह देखो डीयल नंबर वगेरा यह हमारा केस्ट था यह सरकारी डिपार्क्मेंट है पूरा एक अलगी लेवल का फील आता है जब यहां रहते हैं यह यहां आते हैं और मैनत करो गाओं के लोग जब गाओं के गरीब किसान मजदूर बच्चे जब अब यहां पर आएंगे ना उनके बच्चे अलगी सुकून मिलेगा यह आप देख सकते हो आपर भारती क्रिशी होल बहुत अच्छा है तो अभी हम जा रहें खाना खाने यह दिख रहा होगा अंतराश्टी पश्रिक्षन छात्रावास इंटरनेशनल ट्रैनिंग वाला पूरा विजिट करेंगे अपन मेरे को तो यहां पर बहुत अच्छा फील हो रहा है मतलब आके कि यार लोकेशन वगेरा साही अच्छी है महोल भी बहुत अच्छा है एक रेड़ विलकुल यह देख सकते हो आप नवल सर के फेस पे एंटरी करते हुए और यह हम पहले खाना खाएंगे और जैसके हम जारोके वे थे टारेक्टर सब्सक्राइब उनको परमिस्ट किया था यहां पर एंटरी कर चुके हैं और जो रेस्टिंग कैफिटेरिया वहां पर जाके रहेटे हैं और अभी अपना संस्तान में जेस्ट बन मेस में चलने वाले हैं तो खाना खाने गए थे टाइम हो रहा है साड़े ग्यारा वहां से निकल के भूक लग लगा ली थी भ्हेंगकर भूके पैट कुछ नहीं होता है पहला जो है काम वह खाने का यह है पर उन्होंने कहा अभी टाइम नहीं हुआ एक से दो खाना उनका रहता है तो अब हम बहुत अच्छी की हुए यह आप है सारे पेड़ पोजे बिल्कुल शेप में हैं जो भी कटाई वटाई है बिल्कुल एक नमबर है यह का यह पावरा हुसे इनका चलो लो मजेव लोग के अब दिल्ली में एक बिल्डिंग से निकल गया दूसरी बिल्डिंग में आई शेयर भी बहुत बड़ा है अपका पूसा भी तो हमने वोट वगेरा नहीं लिया पेडल ही विजिट कर रहे हैं अपन विचरन कर रहे हैं भूमते रहते हैं का मावल वगेरा क्या-क्या बागी द दिल्ली का पॉलिशन जो की साहा हर जगह फेमस होगा तो उसी से बचने की मसकसत करते हैं आगे जा रहे हम वैसे इदर ग्री अच्छा है तो फाइनली दो किलोमेटर का चक्कर काटके में गेट पर हम आ गया है यह देख सकते हो आप आईशी यार भारते कर शिया नोशन दहान परिशर चलते अंदर देखते हैं सीन कर्सवी अनुसंतान 22 सेकंड इसमें डीडी जी बैठते हैं आपके डीडी जी एक्स्टेंशन एजुकेशन होगे डीडी जी इसमें क्रॉप साइंस होगे सबीज यह अलग लग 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 अनुस्टवी इसमें एस रभी है एक्रिकल सब्साइशी का भी पारेल है और सामने आपको दिखना होगा पूसा करसी यह इसे पूरा पूसा के अंदर इसका है यह जो आपके सामने दिख रहे है वह फिपस प्रयोक्साला है एक वग्यानिक था जिसका नाम था फिफस उसके नाम पर यह इस्ताफ पितन हुई थी और यह रहने वाले का के थे युएसे के थे और इन्होंने अपन को इंडियन गोर्लेंट को क्या दिया तो इसमें फंड दि एक सिंग्जी जो आई आरे के डिरेक्टर है उनको ओफिस की एंट्री हम कर चुके हैं और जस्ट मिलते हैं आगे आपन कैसे क्या रहता है बात करते हैं युजँ है कर दोस्तों हम अभी आये हैं तास में और यहां हमारी मुलाकात हुई थी एक्स डिजी और पदम बुशन ड्रार अरेस प्रदा सर से और साथ में एक जो अपने जांसिन इंस्ट्टूट है फोरेज का उसके एक्स डारेक्टर सर बारमल जी से बात हुई थी हमारी और लंभी इबारे सरस्था चलेती और यह जो इसमें तास है यह जो किसके लिए कारे क उसको सिज़ेस्ट करता है कैसे कैसे बढ़ने चाहिए और पूरे देस में हरको जैसे कोई भी कॉंफरेस होती है तो अच्छा लगा बहुत अच्छी चीजों पर चर्चा हुई हमीं बहुत लंबे समय तक और सण्यमें यह वहां का उनका जो गिफ्ट है वह भी हमें दिया ह है चीज तो बहुत बहुत धन्यवाद सरकाभी अब आगे चलते हैं वैसे खाने का टाइम हो रहा है आगे देखते हैं किसको हाँ और इस पेसली उन्होंने जो बहुत अच्छा लगा बहुत प्यार दिया इतना सम्मान दिया सण्य इतना अच्छे फैमिली मेंबर की तरह को बहुत अच्छा लगा इस लेविल पर होके स्टुडेंट्सकों इस तरीके से कमरेट कर रहे हैं तो अभी देखते हैं आगे किन से मुलाकात होईगी क्या तो अभी आयम जो डाइरेक्टर सर он से मिलने के लिए हैं देखते हैं सर मिलते हैं वहां पर है तो म кажетсяं की बने रहो तो डाइरेक्टर सर कुछ मीटिंग में बीजी थे अभी हमारी मुलाकात नहीं हो पाई उनसे अभी अपना है डॉक्टर बीपाल ऑडिटोरियम तो देख सकते हो क्या गजब दा लोकेशन है आप मन्मोहक पाल आईसेर के फर्स्ट डिजी रहे हैं आप जानते हो 1965 में रोज ब बरसों एक अपरेल आई आ रहे हैं और उसके जो चीप गेस चेर्मेंट यह आपका जेनेटिक्स डिपार्टमेंट जो है वो रह गया इतर भई यहां पर इतने डिपार्टमेंट और इतना लेंधी मतलब इतना लंबा चोड़ा वो है कि जितना घूमों उतना कम है कोसिस करे आपको जितना हमसे बन पाए उतना दिखाने की बाकि आप आओ कभी विजिट करने यहां पर स्टुडेंट्स को भी अच्छा कासा सीखने के लिए वो मिलता है यहां देखोगे मोटिवेट होगे क्या रहसे सभी अपना फिल्ड में सारा कुछ है तो आईए यहां पर तो कि भूख लगए बहुत तेज खाना खाने जाएंगे उससे पहले देखते हैं इसी रास्ते पर इसी रूट पर जो डिपार्टमेंट अग्रोनोमी का और जो सा फाइटो क्रोम वाला कौन सा है तो उनमें दोनों में जाके आएंगे और देखते हैं क्या वहां का वह है बाकि हमारे वेजिटेबल डिपार्टमेंट रहें और यहां पर मेज पे और कई सब्सक्राइब रॉप से इन धीज़े का कंट्रोल होता है और वास्तों में कि समस्क्राइब लेड्य य데 उसके लेड़ेटरी यह वह आपको हम आज दिखाएंगे और आप हमारा साथ बने रहे हैं तो आगे हैं हम डिपार्टमेंट में एको डिपार्टमेंट विजिट करना है तो सुबह से यह डाई बजने वाले हैं खाना अभी तक नहीं मिला खाना खाना कर रहे हैं बज़े से हमने 6-7 डिपार्टमेंट विजिट किया है एक अभी जो डिपार्टमेंट विजिट किया है। उसमें हमने 25 निटे का वीडियो की हैं सर की अनुमती से सर ने आमें सारा को समझा है इतना अच्छा कंटेंट और रियल चीज़ें जो बुक्स के अपना थोरी तक आगे हैं चलते उदर तो यह एंट्री ले लिए हमने आनवानशिक संभाग जैनेटिक्स डिपार्टमेंट देखते हैं सर से मिलते हैं इसारा कुछ एक चीज तो कन फरम हैं यहां पर सो बंदे आ रहे हैं चाहिए पढ़ने रिसर्च पे उन में से ना नन्यान में वैल सैटेड़ भिल्कुल अच्छे डिपार्टमेंट में या तो हैड है या रिसर्च में है तो कोसिस करें अपने जो बैस है अपका इलेवन टू जो बहुत कुछ गूमने में इतना मज़े आ रहा है तो यहां रहे के पढ़ने में इन चीजों का सारा तो अलगी चारो तरफ अर्याली है वहां देखो पुरा ब्लैक और वाइट है डिपार्टमेंट विजिट करते हैं आपको दिखाते हैं वह लोग ज्यादा बड़ा हो होगा और देखना अराम साथी उसनी को बैज अपको सब्सक्राइब कुछ आपको सिखाएंगे देखते हैं कितना सीखेंगे हम तो सीख रहे हैं आप कितना सीखोगी यह तो सीख लिए कि भूख में डाई विजय तक पेदल कैसे चलना है दूख में यह हैं साब अपने चसमें वाले ग्रेगर जोहन मेंडल देख सकते हूं कि दो सो अब बर्थ है निर्सरी जुलाई बीस अरे इसका और विरा बड़े सेम डे है चलो भई डिपार्टमेंट इतना बड़ा है यहां पर सरका रूम ढूंड़ेना भी किसी महभारत से कम नहीं है बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है यहां पर गूमने के लिए मैं को कि डाक्टर अंजू महेंदर सिंद प्रदाध्या पाख कि अधासा के साथ वापिस लोटते हुए सरे अभी चुट्टी पर अभी जाते हैं अपन खाना खा लेते हैं खाना मेरे बहुत ज़्यादा अपना दूप देख सकते हो दिल्ली की दूप बहुत तगड़ी आए ठीक कैसे फील हो रहा है नवल सर्व अपने राजस्तार में जहां पुरा ब्लैक और वाइट दिख रहा है उनकी तुलना में दिल्ली में पूरी चारो तरफ हर्याली हर्याली देख सकते हो आप बिल्लकुल हर्याली द्रीम होना चीह है रेग्रिकल्टर स्ट्रेंट का यहां पर गती सीमा बीस और मैं और नवल सर चल रहें स्टारिस के स्पीड में और यह जू सामने सर्किल दिख रहा है ना सुबह से हमारा पांचवा चकरे यहां पर कभी इस डिपार्टमेंट में कभी इस डिपार्टमेंट में इतनी बड़ी-बड़ी सड़के हैं खेर मोजन तो ठीक है पर क्या ही बताएं चलो जो भी है ठीक ह है तो सामने सर्किल फिर से पांच वा विजीट सर्किल का हमारा अब देखते हैं किधर जाते हैं हम यहां से बागी फर्स्ट प्रटी मेरी अब मेरी खाना ही बची है भी खिलाऊ गया अभी मैस में अंतरराष्टी स्टुडेंट्स जो है इंटिनेशन श्टूडेंट्स वा हम गए थे सुबह भी वो पर मिटिंग में थे सार तो फिर अच्छा नहीं लगता है से दिश्टफ लोगेरा काना पर यह सर्किल के तो मेरे को सारा कुछ याद हो गया वैसे रस्ते याद नहीं रहते सुबह से वह भी पेदल बाइक पर होते कार पर ठीक है याद नहीं रहत तो फाइनली हमारी सर से बहुत सुखद मुलाकात हो गई है और टाइम हो रहा है साड़े तीन और मेरी डिमांड अभी इन्होंने पूरी नहीं की है खाने की आलत है खराब लेकिन सर ने पर बहुत अच्छी मुलाकात हुई बहुत कुछ सीखने को मिला फार्मर्स के बारे म सब्सक्राइब करेंगे चलो उसका भी फोटो मेंशन करेंगे चलो बहुत सीखा वाप है उसमें से कभी मोका पड़ेगा तब हम आपको बताएंगे ठीक है तो चलते हैं खाना खाना तो फाइनली पास से साथ डिपार्टमेंट हमने घूमें और डाइरेक्टर सार्स वगेर रिसर्स वाले जो अफिसर्स हैं उनसे मिलें बहुत अच्छी सुखद मुलाकात रही है बहुत प्यार दिया उन्होंने नास्ता वगेरा करवाया अब यह पढ़ाने लिए धन्यवा थैंक्स और यॉर विजिट काइंड विजिट अब लगता है मेरे को और हीमत नहीं रही ह एंड यह देख लो तो बताना मेरे को कैसा क्या लगा सारा कुछ सही नापका थीक है तो थैंक्यू सो मच और लव यू ओल